इस लेक्षर में Autonomy of CBI के बारे में डिस्कस करेंगे Central Bureau of Investigation देखो CBI क्या इसके बारे में पढ़ चुके हैं और General Consent to CBI एक टोपिक इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं General Consent का मतलब होता है जब CBI किसी स्टेट में Investigation करने जाती है तो अगर किसी स्टेट ने General Consent दी हुई है CBI को तो स्टेट गोर्मेंट से Permission नहीं लेनी पड़ती Investigation करने से पहले लेकिन अगर किसी स्टेट ने General Consent विद्रो कर ली ले ली वापस तो फिर उसे पहले permission लेनी पड़ेगी state में घुसने से पहले investigation करने से पहले और CBI क्या है दो को ये ना तो statutory body है ना तो कि इसके लिए को special act बना के इसको बनाया था और नहीं सवीधान में दिया है नहीं constitutional body है तो नहीं statutory body है नहीं constitutional यानि कि ना तो सामविधिक और नहीं समयधानिक ये संस्ता है तो कैसी है ministry of home affairs ने इसके लिए एक resolution पास किया executive resolution और ये बना दी लेकिन अभी फिलाल ministry of personal के अंदर ये काम करती है तो ये याद रखना है अभी आते है autonomy of CBI यानि कि CBI की autonomy के बारे में supreme court में central government ने ये कहा इसकी जो investigating agency है ना इसके उपर कोई control नहीं है इशू क्या है इशू ये है देखो west बंगाल government ने ये union of india यानि कि government of india के against ये suit file किया था supreme court में CBI के पार्टी नहीं माना था CBI का case था लेकिन union government का नाम लेके किया था कि union of india ये interfere कर रही है तो west बंगाल ने क्या बोला था क्योंकि देखो CBI की jurisdiction को challenge किया था supreme court में क्योंकि CBI case register कर रही थी FIR दर्ज कर रही थी और state में west बंगाल में investigation कर रही थी क्योंकि state government ने west बंगाल ने general consent वापस ले ली थी 2018 में उसके बावजूद CBI ने west बंगाल में घुसने से पहले west बंगाल की government से permission नहीं ली इसलिए CBI के खिलाब union government का नाम लेके west बंगाल ने supreme court में ये file किया था उसी का जवाब दिया था central government ने कि ये autonomous body है central government का कोई इसमें हस्तक शेप नहीं है तो ये क्या है पूरा मामला जानेंगे central government का क्या observation है central government ने कहा कि देखो CBI power लेती है इस act से डेली special police establishment act ये 1946 का act है इस से लेती है union of इंडिया का इसमें कुछ भी लेना देना नहीं है ये central government ने कहा जो central vigilance commission है CVC एक statutory body है भाई साफ act बना के इसको बनाया गया था कानून बना के ये superintendent करती है CBI के उपर और ये act ही कहता है कि इसमें किसी और का interference नहीं होगा CBI की investigation में लेकिन कुछ challenges हैं CBI की autonomy के सामने कुछ चनोतिया है वो क्या है देखो agency में जो staff आता है staff काम करता है CBI के अ होती है क्योंकि सारा जो staff पर यही appointment करती है CBI का ministry of home affairs सारे जो investigators होते हैं यह आते हैं Indian police service से यनिकि IPS जो अधिकारी होते हैं जैसे आप IIS IPS की त्यारी कर रहे हो आप civil service का UPSC का paper दोगे अगर आप IPS बन जाते हो तो यह CBI में इनको deputation पर भेज़ देती है government तो यह agency में देखो ministry of law ministry है उसके उपर भी depend होती है कोई functional autonomy कुछ हद तक इसकी नहीं होती है CBI में जो चलाते हैं वो IPS officer चलाते हैं जो deputation पर होते हैं इन्हीं को appointment करते हैं CBI में central government वही देखो CBI का director बनता है वो कौन बनता IPS officer बनता है तो यह central government की ability है कि वो अपने हसाब से manipulate कर सकती है CBI को senior officer को क् यह point करती है central government तो central government पर depend होते हैं यह अधिकारी posting के लिए future posting कैसे की जाएगी तो central government इंटर फेर कर सकती है central government के काम कहने पर काम कर सकते हैं क्योंकि नहीं डर रहता ही आगे posting कहीं और कर देंगे या खटा देंगे कैसे तो यह भाइस साब dependent होती है एक तरह से तो state government पर भी depend ह होती है कैसे देखो सारे investigation case जो state में करने होते हैं तो state ने अगर general consent दे रखी है तो ठीक है state government की permission नहीं लेगी जाके investigate कर लेगी लेकिन अगर वो general consent वापस ले ली जैसे west बंगाल government ने 2018 में वापस ले ली थी तो फिर central government का भले ही कोई employee state government में है उसके खिलाप investigation कर रही है cbii तो फिर state government से पहले permission लेगी घुसने से पहले investigation करने से पहले तभी वो investigate कर सकती है यानि कि देखो police का काम होता है यह investigation करना police का का काम state police आती है state subject में जो हमारे सवीधान में बार है इस जूल दिये हैं उसमें जो सातवस जूल है उसमें तीन list दियो हुई है concurrent list, central list और state list state में जो subject ले गए है state government ही normally law बना सकती है उन पे कानून बना सकती है emergency situation में central government भी बना सकती है जो central list में दिये हैं केवल और केवल central government ही law बना सकती है उसके लिए और concurrent list में दोनों बना सकती है state और central government अगर central government का law बना हुआ है तो वही prevail करेगा वही माना जाएगा लेकिन पुलिस आती है state subject में यानि कि इसके law कौन बना सकता है state government तो पुलिस किसके अंदर है state के हलग अलग-अलग state के हमारे देश में अलग-अलग police है तो state के दाएरे में आती है state government के अंदर और सीबिया जब यह investigation कर रही होती है तो code of criminal procedure के अंदर यह करती है case दर्ज और उसी के द्वारा करती है यानि कि police agency की तरह काम करती है तो police की तरह काम करती है तो state government से permission लेने की ज़रूत है consent लेने की ज़रूत है CBI को अगर वो कोई भी procedure कोई भी investigation कर रही है करने से पहले तो अगर state government ने general consent दे रखिये तब तो नहीं लेगी अगर withdraw कर लिए तो इसे permission लेनी पड़ती है तो एक तरह से एक cumbersome process है बेढ़ंगा एक procedure है जो अभी चल रहा है अब Supreme Court का क्या कहना है CBI की autonomy के बारे में Supreme Court का 1997 का एक case है विनीत नारैन versus Union of India इसमें बहुत सारे step दिये थे ताकि CBI की autonomy को secure गया जा सके बाद में देखो Supreme Court ने caged parrot का मतलब है पिंजरे में caged तोता इसको बोला CBI को क्यों बोला भाई साब कही कारण बताए एक तो CBI का politicization होता है political जो नेता है भाई साब वो interfere करते है CBI के काम के अंदर और politically biased corruption होता है corruption भी होता और politically biased क्योंकि Supreme Court ने क्रिस्टिसिजम किया कही बार caged parrot बोला है कि जो जो party होती है ना party power में होती है उसी के कहने पर ये काम करती है एक तरह से क्योंकि ये इसको manipulate कर सकती है जो central police official होते है वो deputation पर कौन appoint करता है CBI में central government तो central government अपने हिसाब से इसको influence कर सकती है प्रभावित कर सकती है CBI को तो इसमे political interference देखने को मिलता है ये Supreme Court ने बोला था अब what institutional reforms are needed क्या क्या अब ऐसे reform किये जाएं कि CBI को और autonomy provide की जा सके कि अपने ये independently काम कर सके central government के interfere के बिना देखो CBI operate अगर ensure करनी है कि CBI operate करे independently तो एक formal modern legal framework होना चाहिए यानि कि देखो second administrative reform commission है जो second ARC ये 2007 में इसने एक suggest दिया था recommendation की थी कि भाई साथ new law बनाएं इसको govern करने के लिए CBI के लिए एक अलग से law बनाएं ये DPSC जो law बना हुआ है 1946 का इसमें इसको इसके द्वारा इसको पावर ना दे बलकि इसके लिए अलग law बनाएं कानून बनाएं ताकि इसकी independent इंस्योर की जा सके सूनिसित की जा सके parliamentary standing committee 2007 में उसने भी एक अलग law बनाने की बात की थी separate act बनाओ इसके लिए ताकि इसकी credibility और impartiality impartiality का मतलब पक्स पक्त ना हो किसी के एक पार्टी के पक्ष में जो सत्ताम है पार्टी उसके पक्ष में फिर 2007 और 2008 में parliamentary standing committee की 19th और 24th रिपोर्ट आई थी उसमें भी यही बात बोली थी के legal magnet हो एक अलग से law बनाओ infrastructure और resources इसके लिए अलग से हो और financial autonomy provide करे government साथ साथ देखो जैसे कैक को autonomy मिली हुई है ना controller and auditor general को इसी तरह से autonomy दी जाए cbic को एक नया cbic act government को लाना चाहिए जिसमें quality और supervision यहां पर भरती करें तो वो खुद to cadre decide करें cbic के पास यह power हो और parliamentary oversight हो यानि कि Parliament यह देखवाल कर सके monitor कर सके कि federal crime या intelligence agency कैसे काम कर रही नहीं कर रही यह पार्लामेंट च्छानबीन कर सके पार्लामेंट में तो सारी party आ जाती है सत्ता वाली party नहीं होती तो यह oversight करें इसके काम को यह कुछ suggestion है यही था इस lecture में कर दो